कि नमास्कार दोस्तों स्वागत है आपका संदर्मणी आई से केटमी में तो आज का जो हमारा बैसिकली करेंट अफेर है इसमें हम लोग कबर करने वाले हैं आप देख सकते हो जैसा के नियूज यहां पर दिया वह है बिटल इंसेक्ट अटाइक्ट यानि इसका मतलब है साथ क्रिसी कीट जिसे विटल कहा जाता है ने कुछ ही घंटों में कई पेड़ों की पतियों को और कोमल साखाओं को पूरी तरीके से जो है काट लिया जैसे हम बोल सकते हैं वह क्लियर कर दिया और किसानों ने किट को टीडी समझ कर जैसे कि अभी हाली में लोकस्ट टीडी किसानों ने किट को टीडी समझ कर प्लेटों को पितना सुरू कर दिया आप जैसे यहां के देख सकते हैं यहां पर देख सकते हो कि कुछी घंटों भी क्लियर करिया और यहां पर किसानों ने जो है प्लेटों को पितना जो है सुरू कर दिया अब यहां पर देखना यह है कि ग्रामीने नों बताया कि गाय के गोबर में ओगे गोबर के समान अकार में बड़ी संख्या में छोटे कीड़े थे और सूचना मिलते ही अधिकारी वहाँ के जो लोकल अधिकारी थे उनको बुलाया गया और उन्होंने वहाँ पर पहुंचकर पूरी ही स्थीती का जार्या लि तो यहां पर बताई गया हो ये बताए गया कि कहाँ पर कि समय इक्टिव होते हैं ini सारे मौन्सुन के दोरा नहीं जो कि जो है समाने तौर पर आते हैं और रहने का जादा दावा किया जाता है तो एक सब्सकी एक कुमार नामदेव जो एक अग्रिकल्चर साइंटिस्ट है गोविन नगर के उन्होंने कहा कि यह इसे क्या कहा जाता वाइट बीटिल वहीं पर देख सकते हैं वाइट बीटल के रूप में इसे जाना जाता है वहीं पर एक और बात आई कि प्री मॉन्सुन के दौरां वह अधिक सक्रिय हो जाते हैं कृर्शि बैज्यानिक ब्रिज स्क्रियों ने वक कि यह क इक परकास के और आकरसीथ होते हैं आपने देखा के लिए दोस्तों यह मुंबई और पुने के चलती है यह ट्रेन जो है मुंबई और पुने के बीच फ्लैंक्ट बाइक का मतलब होता है बीच उसके भी चलती है अब यहां ध्यान देना है कि इसका जन्मदीन जिसे बोल सकते इसका जो रिकागनीशन हुआ जब शुरुआती पहले जुन को शुरु किया गया था है इसलिए इसको फर्स्ट जुन को इलिस्ट्रिस किया जाता है साथी साथ इसने एक जुन 133 को पहला परिचालन सुरु किया था दोस्तों याद रखना आपको धाकिनN Queen राइट जो हमारा अगला इसमें पॉइंट हो काफी इंपोर्ट अभी सब्सक्राइब देख रिख सकते हैं साथ सब्सक्राइब करो केवल एक समने सक्क् Museum के लिए हैं एक एसी परनी चीजी इस वह घल कि खासियत है वह यह स्में क्या में ने क्वाइनिंग का पेवांत वह शुइंब द मतलब है को आ पेपडिय। जोटकि अ거डूद ग्रेटीट इंडियन पलार शुरूप किया था यह च्छेतर के दो Carbon सेवा करने के लिए सुरूप की गई पहले डिलख्स ट्रेंग ते क्या थी पहली डिलख्स ट्रेंग थी अपको ध्यान देना है साथी साथ यहां पर आपको एक चीज़ और यह फोकस करना है कि यह तो हम लोगों ने बात किया कि यह काफी इंपोर्डेंट डिलक्स ट्रेंट थी तो इसका नाम पूने के नाम पर रखा गया जिसे क्वीन ऑफ डेकन भी कहा जाता है यानि हिंदी में अगर बात करें तो नाकास की रानी भी के रूप में भी इसे जाना जाता है तो आपको मालूम है कि जो महराश्ट्रा है वो डेकन प्लेटी यानि डेकन के पठार धकन के पठार पर इसदी थे वह तो अगला जो हमारा इसी नीज आई है वो यह है और काफी इंपोर्टेंट वे है कि आधस्न 2020 को इससे क्या किया जाता है मनाया जाता है डिस्टिंगेस किया जाता है और इसका जो थीम है वो क्या है innovation for sustainable development यानि क्या हुआ इसका मतलब यानि इसका मतलब हुआ सतत महासागर के लिए नवाचार यानि जिसे बोल सकते हैं सतत भीचार जिसे बोला जा सकता है महासागर के लिए नया भीचार है ना जिसको बोला जा सकता है तो इस अवधारना को मुल रूप से उन्हें देख सकते हो आइसी ओड़ी और और ऑशैन इस्टीचूट ऑफ कैनाड़ा तो वाइची दोवारा अर्थ समित रियो कंफरेंस ओन इनुवारमेंट एंड ड्रॉब्लप्नेट जीसे आप एवन सेडियो देजिनेर जो के ब्राजिल के रजानी है वहाँ पिसको प्रसावित सबसे ज़्यादा पॉपलेशन में मेट्रोपॉलीटिन सीटी से तो यह तीसरी सबसी घनियाबादी वाली यह चौथी इसको बोली जाती है कि वह सहर है तो मैं आपको बता दूँँ कि 2008 में यानि 2008 की बात है 2008 की बात है कि 2008 में विश्व महासगरिये सागरिये दिवस को संजुक तराष्ट्र दवरा अधिकारिक रूप से मनाई दी गई थी यानि मनाई गई थी तो यह मानेता भी दिया गया था उनके दवरा जिसे बोल सकता दो वर्ड वर्ड लेजी टुमेटली अब्जर्ट बाद उ उस्तों महिला और विकास मंत्राले दवरा इसको गठित किया गया याद रखना है साथी साथ यह मात्री तो की आयू और मात्री मिर्ट्यूदर को कम करने और पोसं अस्थर में सुधार से संबंदित मुद्धों की जाच करना इसका एम है और काम है तो जया जेटली दवरा निर्देशित जया जेटली दवरा निर्देशित जया जेटली दवरा जो निर्देशित है यह क्या है इसको गाइड किया गया है उनके कमिशन के दवरा इसको सुझाव दिया गया है और यह अगले महीने के 31 जुलाई तक अपनी रिपोर्ट प्रस्तुत करेगी 31 जुलाई आप इसके बारे में थोड़ा से एक और फैक्ट जानते हैं हम लोग तो टास्क फुर उसके जना देश में गर्भवस्था जन्म और उसके बात के समय में स्वास्त और चिक्सिये कल्यान और मा और नवजात सीसु बच्चे के पुसंद की सिती के साथ बीवा और मात्रित वगे समंद की जास सामिल है दोस्तों इसमें आप देख सकते दो अब देख सकते मधर विध हील्थ प्रेगनेंसी और आफ्टरवर्ड तो यह सारा चीज इसमें बना होगा है अगला जो हमारा है अब वर्ड फूल्ड सेफटी डिया यानि इन्वार्मेंट से सम्बंदित हैं क्या है देखते हैं को दोस्तों विस्तो खाद को क्या किया गया रिनार्ड किया अगया मनाए गया रई तो वैसे बच्छे जिनकी इंग्लीज काफी ही अच्छी है और जो वीडियो को देख रहे हैं उनके लिए यहां पर मैंने कुछ सिनोनियम सियूज करने के कुछिस के ताकि आपका भोके बेलरी भी स्ट्रॉंग हो आप अपनी एक्जामनेशन भोके वेलरी को लेकर आपको कोई भी समस्यान उठानी पड दफ्यूचर ओफ फूड सेफटी आप यहां पर देख सकते हैं लिखा हुआ है तो फूचर ओफ फूड सेफटी की छत्री यानि आप बोल सकते अंब्रेला के नीचे अदिस अभाबा सम्मिलन अदिस अभाबा का है कमेंट सेक्षन में आप जरू लिखने की कुछिस करें औ प्लीज बताएं दोस्तों अगला इसमें आप देख सकते हैं अगला जो हमारा पॉइंट है कि 20 वा खादी सुरक्षा दिवस के माधियम से संजुक तराष्ट के खाद और क्रिसिस संगठान यानि FAO के सहयोग से WHO ने सारवजनिक अजेंडर में खादी सुरक्षा की आप बो प्रोबॉट जोए उसके बारे में हैं जोकि पहला इंटर्नेट टी अंतरि रोबोट्स काफी इंपोर्टन नुहाँ उस एक काफी खुसी की बात है काफी संदार जो एक नियूज आई है जो कि एतने जो एमिट-लॉक्डाउन की बात की चीजा है जो दुनिया के सामने बहत ब्रीफ लुक लेते हैं दोस्तों, ठाने की इंजिनियर, ठाने का है एक महराष्टरा का सहर है, तो ठाने के कुछ इंजिनियर्स ने मिलकर, पहला उन्होंने खास थोर पे, कोई 19 मारीजों को इलाज करने वाले अस्पतालों के जरूरतों को पूरा करने के लिए अपने तरह का पहला इंटरनेट नियोत्रित रोबोट बनावे किसके लिए फूर हेल्पिंग दग कोई 19 पैसेंट से याद रखना है चीज अगला हमारे इसमें इंपोर्टेंट पॉइंट है दोस्तों वह क्या है यह मरीज के साथ नर्सों या वाड लड़कों के सारे रेकों पस्तितिया सं पर्क की आविसकता को समात करता है start-up PNT Solutions डोवी वर्ल के संस्थापक परतिक तिरोडकर दोवारे डिजाइन और निर्मित की गई है तो नाम क्या है इनका परतिक तिरोडकर founder of the start-up PNT solution in domby valley you have to understand यह तो हमारा निउस हुआ अगला दोस्तों हमारा इसमें है वो क्या है यह देखे हिंदी का है आप इसको संद्रबनी आइस अकेडमी के आप से जाकर डाउनलोड कर सकते हैं इसको आप पर्चेज कर सकते हैं खैर अगला हमारा जो निउस है दोस्तों पी इसके बार में चल्चा करना बहुत ही ज़्यादा जरूरी है तो यहां पर देखना इंडियन ने में कॉमन से यानि सुरू किया इवेक्वेशन आफ सिटीजन स्वर्म इसलामिक रिपब्लीक और इरान विद दे हेलप सम्यूद्र से तू सब्सक्राइब आगे बढ़ते हैं दोस्तो भारती नौसिना ने 8 मई 2020 से शुरू होने वाले यहां आपे देख सकते हैं शुरू होने वाले भारती नागरी को को वापस लाने के लिए उपरेंसल समुद्र को सुरू किया थे इंदल लास्ट मन्थ पिछले महिने तो भारती नौसिना के जहाजों जलसवा और पहले ही माल्दी और स्रिलंका के 2874 करमचारियों को कोच्ची और तुति कुस कुरिन के बंदरगाह से अटा दिया है और समुद्र सेतु की अगले चरण में भारतिय नौसिना जहाज सरदूला होगा जो आठ जून 2020 को भारतिय नागरिकों को इरान के इसलामिक गनतंत्र बंदर अबाफस के बंदरगाह से पुरबंदर गुजरात के लिए निकाला और इसलामिक निकालेगा और इसलामिक रिपब्लिक आफ इरान आप यहां पर देख सकते हैं Islamic Republic और इरान तो Islamic Republic और इरान के बात किजा रही है यहां पर तो उन्हां पर जो भारतिये फसेव है तो भारतिये मिसन भारतिये नागरीकों के सूची तियार कर रहा है और उन्हें medical screening किया है सकता के बाद उनके आने के सुबधा परदान करेगा तो यह तो हम लोग ने देख लिया पहला नियूज अगला जो है काफी ही important नियूज है वो क्या है देखिया आप मिसन सागर आइनस कैसरी एड़ पोर्ट विक्टोरिया सीचिलिस यानि सेचिल्स इसको आप प्रणास कर सकते हैं दोस्तों मिसन सागर आइनस कैसरी पोर्ट विक्टोरिया में सेचिल्स यह नियूज है है हेडलाइन है तो इसके पार आइनस सागर के हिस्से के रूप में मिसन सागर के हिस्से के रूप में भारतीर नौसेना के जहात केसरी ने 7 जून 2020 को यहाँ पर द्यान दिना है 7 जून 2020 को पूर्ट विक्टोरिया सेसल्स में परवेस किया और इनका कठीन समय में भारत सरकार जो है कोई 19 महा मारीस निपटने और इसी आइनेस केसरी की और मित्रवत विदेशी देशों को सहाता प ले जा रहा है तो सेशील्स ने जो है रीक क्या था मिवर्न से डैट वी ओर्ट सम्मेडिसीन तो दे हब एक अच्छा इनका एक रूल प्ले किया जा रहा है को इंडिया को दो तो अगला जो हमारा नियूज आज इंफर्मेशन व्रावशेर 19 पर केंदरीत स्वास्ति और जोकिम संचार कारेकरम पर सुचना बिवरनी का जारी करता है ऐसा हेडिंग है तो न्यूज के हैं देखते हैं National Council for Science and Technology Communication राइट NCHTC और Department of Science and Technology जो है ने कोईड 19 जिसकों बोल सकते हैं तो कोईड 19 पर ध्यान देने के साथ स्वास्य और जोकिम संसार के लिए हाली में लॉंच किये गए कारेकरम Awareness on Science and Health Years of Awareness on Science and Health यह ध्यान रखना है तो Awareness on Science and Health यानि यस के लिए सुचना बेवरनी का जारी की है और ब्रॉसर बिसे सुरुप से कोई 19 महा मारे दुवारा उत्मान जोकिम संकटो आपदाओं और अनिस्टता के मुद्धों को हल करने के लिए देश भी स्तरह की बोल सकते हैं यहां कारेकरम कुथपति और आविसक्ता पर जनकारी देता है दोस्तों और कारेकरम ओरतमान और भवविसे की चनोती इस निपटने के लिए बेहतर त्यारी के लिए क्या करता है बिग्यान और स्वास पर सारवजनिक समझ बढ़ाने पर किंद्रीत है तो ये तो हम लोग न इसके बारे में जानते हैं भारती वाइस उन्हें प्रिथक परिवहन अर्पित के लिए एक एरबुर्ण रेस्क्यू पॉड की डिजाइन विकास और निर्मान किया है इस फली का उप्योग उच उचाय वाले छेत्र प्रिथक दुरत सस्थानों से संक्रामक रोगों से जो है वहां पर बनाया जाएगा उसको ऐसा डिजाइन किया जाएगा और इंडियन एरफॉर्स वाला महसूस किया गया ऐसा उनके दौरा एक जिसा मोल सकते इनिसीटीव और उन्होंने ऐसा रेक्मेंड किया कि जब कोई 19 महाबारीत घुसित किया गया तब इन्होंने क्या क किया था इस तरीके की कुछ हम बोल सकते हैं इंडियन एरफॉर्स ने तो पहले प्रोटोटाइब को विक्सित किया गया था उनके द्वारा दोस्तों और माननीय प्रधान मंत्री जो हम बोल सकते हमारे प्राइम निश्टर जो नरेंद्र मोदी है उनके दौरा आवान का समर प्रणाली को तुलना में बहुत कम है बहुत बड़ा डिफ्रेंस है आप देख सकते हो सव गुना कम है आप समझ मेरा आपको दूसरी चीज़ों सबसे इंपोर्टेंट है आपको समझना है कि अगला जो मारा न्यूस है अच्छा यह बताना आपको कि भोकल फोर लोगल किसक दोस्तों अपना देश सिरीज सो वडिज इस आल अबाउट वीवल डिसकस दोस्तों पहले देखना है कि जो भी मैं चीज़ आपको बताने की कोशिस कर रहा हूं वह चीज़ आपको समझना है कि वह क्या है आपके एक्जामनेशन के लिए काफी इंपॉर्टेंट है कुछ ब वेबिनार जो है एक वीडियो यानि वेब कॉन्फरेंसिंग का इंटरनेट के माधियम से लाइव बैठ कर परसिक्छन या प्रसूती करन के लिए संचालित किया जाता है और यह वेब कॉन्फरेंसिंग में परतिक सहब आगी अपने कंप्यूटर के सामने बैठता और इंट स्क्रिप्टेड या गरे स्क्रिप्टेड ऑनलाइन वीडियो के एक स्रिंखला है जो आम तरुप एपिसोडिक रूप से इंटरनेट और वेब टेलिवीजन माधियम के भाग पर जारी किया जाता है जो पहली बार 1990 के दसक में अंत में उभरा और 2000 के दसक के शुरुआत मध देखो अपना देश सिंखला के तहत 29 वेबिनार के माधियम से मध्यप्रदेश के जंगली आस्टरे को एक अभासी सफारी परस्तूत करता है और ऐसा उनके दवरा एक कहीं न कहीं एक हम बूल सकते हैं कि बाई थ्रू दिया गया है दोस्तों वेबिनार ने दुनिया में सब से अधिक जयव बीटता वाले समंदर होटे स्पोर्ट में से एक को एक विसाला वासी सफारी अनुदान जो है प्रदान किया तो मध्यपरदेश राज जो है जिसे अतुले भारत के दिल के रूप में भी जाना जाता है तो परियाटन और मध्यपरदेश परियाटन पर कोई सकते हैं आन्यावसिक ताकि लोगों समाजी दोनी के मद्य नजर अपनी यात्रा के लिए होटलों में रहनी क्यों सकता ना हो और इन्हों वहानों को किराय पर ले सके तो ऐसा कुछ न्यूस था तो बाकि जो इसमें आप देख सकते हैं पिर हिंडिया फिर इंगलिस के डिश तो प्लीज कमेंट सक्षन में आप अपनी समझाव जो है देने की कोशिस करें बीडियों दकने के लिए तो